आजकल मेरे पास बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं कि कृपया करके मेरे रियलमी के आप फलना हैंडसेट को या फिर कोई और हैंडसेट को रियलमी के ही बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि वो लॉक हो गए हैं और वो उसे अनलॉक करना चाहते हैं। तो आज की ये वीडियो आप लोगों को ही डेडिकेटेड है जिनके रियलमी के हैंडसेट लॉक हो गए हैं और उनका रियलमी का कोई भी हैंडसेट है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, रियलमी का हैंडसेट होना चाहिए। आप उससे इस वीडियो के माध्यम से बड़े आराम से अनलॉक कर सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप भी अपने फ़ोन को अनलॉक कर सके जो कि रियलमी का हैंडसेट होगा। मेरे पास भी सामने में देख रहे हैं दो हैंडसेट है रियलमी का ही, जो कि मेरे एक व्यूअर का है और एक कस्टमर का है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा कि आप कैसे रियलमी के किसी भी हैंडसेट को अनलॉक कर सकते हैं जब वो लॉक हो गया है। तो मैं हूँ अभिषेक सिन्हा और आप देख रहे हैं रिव्यू रिवील्ड। तो चलिए बिना देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्त आप देख रहे हैं मेरे मेरे पास दो हैंडसेट जो कि रियलमी का ही है। पहला है रियलमी का ब्रांड न्यू, बिल्कुल न्यूली लॉन्च रियलमी 6 और दूसरा है रियलमी का कुछ पुराना हैंडसेट लेकिन बहुत ही धांसू फ़ोन रियलमी 5 प्रो। तो आज इस वीडियो में मैं आपको दोनों फ़ोन में तो करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी। तो आज आपको मैं किसी भी एक फ़ोन में आपको करके दिखाता हूँ। जैसे लाइक अभी जो रियलमी 6 है इसमें कुछ सिक्योरिटी फीचर कुछ ज़्यादा है, तो मैं आपको इसी में करके बताऊंगा कि यदि आपकी रियलमी की कोई भी फ़ोन लॉक हो गई है तो उसे कैसे अनलॉक करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास ये रियलमी का 6 है, इसमें नोटिफिकेशन अभी भी दिखा रहा है लेकिन आप इसे ओपन नहीं कर सकते क्योंकि ये फ़ोन लॉक है। अब आपको करना क्या है इसे अनलॉक करने के लिए, नॉर्मल सी बात है, रियलमी एक चाइनीज हैंडसेट है। जी हाँ फ्रेंड्स, उसे इंडिया में बहुत ज़्यादा उसकी डिमांड है, बहुत ज़्यादा ये फ़ोन सेल हो रहा है। लेकिन रियलमी जब इसकी जो ओरिजिन है वो चाइना का है और चाइनीज़ हैंडसेट में एक बग होता है जिसे कहा जाता है चाइनीज़ बग। तो आप इसी बग का इस्तेमाल करके अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। लाइव मैं आपको यहाँ करके दिखाऊंगा और सेम यही ट्रिक आपको अपने फ़ोन में भी अप्लाई करना है। तो बिना देर के इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास ये रियलमी का हैंडसेट है जो कि लॉक हो गया है। आपके पास रियलमी का कोई भी हैंडसेट है, Realme C one, C two, C three, C five, sorry C five नहीं, रियलमी सी इलेवन या फिर रियलमी का ही आपका Realme 2, Realme 2 pro, Realme 3, Realme 5, Realme 6, नया वाला रियलमी 7, एक्स टू, कोई भी रियलमी का हैंडसेट हो, यही ट्रिक सब में अप्लाई करेगा। और वो जो ट्रिक है मैं आपको बता रहा हूँ, ये आप देख रहे हैं रियलमी का जो है ये आपका लॉकिंग डिस्प्ले का आपको ये आपको व्यू देखने को मिल रहा है। आपको यहाँ पे करना क्या है ना कि सीधे इसे एक बार ऊपर की तरफ जाना है और ये जो लॉकिंग जहाँ पे हमसे पिन पैटर्न पासवर्ड मांगा जाता है यहाँ पहुँच जाना है। अब यहाँ पे गौर करने वाली एक बात है कि यदि आप यहाँ पे बार बार कोई नया नया पासवर्ड डालते हैं तो आपका फ़ोन लॉक तो रहेगा ही, अनलॉक तो नहीं होगा, लेकिन आप एक प्रॉब्लम में फंस जाएंगे, वो है फ़ोन आपका परमानेंटली लॉक हो जाएगा। पहले तो कुछ सेकंड के लिए होगा, दोबारा आप यदि ट्राई करेंगे गलत पासवर्ड तो कुछ मिनटों के लिए, उसके बाद फिर कुछ घंटों के लिए और कुछ दिनों के लिए, उसके बाद आपका कोई हेल्प नहीं कर सकता। उसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ सर्विस सेंटर जाना होगा जहाँ पे वो रियलमी के मास्टर जो अनलॉकिंग ट्रिक होता है वो उसमें अप्लाई करते हैं, जिससे आपका फ़ोन unlock तो हो जाएगा लेकिन आपका सारा डाटा भी लॉस हो जाएगा। तो उस चीज़ से बचिए और जो मैं बताऊँ आपको वही अप्लाई आपको करना है अपने फ़ोन में। तो चलिए उस ट्रिक की तरफ चलते हैं। सबसे पहले आपको जाना है इस तरह से और आपको चले जाना है इमरजेंसी कॉल्स पे। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं लिखा हुआ इमरजेंसी कॉल्स लेफ्ट साइड में, आपको इसे क्लिक करना है। मैंने इसे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे आपको एक कोड डालना जो कि आपके सर्विस सेंटर वाले भी इस्तेमाल करते हैं नॉर्मली फ़ोन को unlock करने के लिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं आपके सामने सर्विस सेंटर वाला ट्रिक रिवील करने वाला हूँ। वो जो कोड है यहाँ पे वो मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। यदि आप भूलते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, नहीं तो किसी कॉपी पेन लेकर के लिख लीजिएगा। अब वो जो कोड है मैं यहाँ पे आपको लाइव लिख के दिखाता हूँ, वो है star hash eight double nine hash. जैसे ही मैं यहाँ पे हैश दबाऊंगा आपके फ़ोन में इंजीनियर मोड एक्टिव हो जाएगा और आपका फ़ोन किसी भी टाइप, किसी भी टाइप के प्रॉब्लम के लिए उसे फिक्स करने के लिए तैयार हो जाता है। आप जानते हैं इसके नाम से जैसे कि मालूम चलता है इंजीनियर मोड कि आप अपने फ़ोन में कोई सी भी इंजीनियरिंग कर सकते हैं। अपने फ़ोन को आप फास्ट भी कर सकते हैं, स्लो भी कर सकते हैं। अपने फ़ोन में आप नए नए डेवलपर, डेवलपमेंट कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल आपके बहुत सारे जो डेवलपर होते हैं वो भी करते हैं। तो फिलहाल उसके बारे में किसी और वीडियो में बात करेंगे। तो फिलहाल अभी इस फ़ोन को हमें unlock करना है, तो मैं उसी के बारे में अभी इसमें आपको बताने वाला हूँ। आपको सबसे पहले इसमें खोजना है कहाँ पे लिखा हुआ है मैनुअल टेस्ट। जी हाँ फ्रेंड्स, आपके किसी भी रियलमी के फ़ोन में वो नंबर फोर पे ही आएगा, क्योंकि इसका जो सेटअप है ये इसी तरह से होता है कि किसी भी फ़ोन में ये नंबर फोर पे आता है। तो चलिए हम यहाँ पे जो लिखा है मैनुअल टेस्ट इसे क्लिक करते हैं। मैंने इसे क्लिक किया, आपका और ज़्यादा डीपली ऑप्शन आपका आएगा, नया नया पेज खुलेगा, लेकिन आपको यहाँ पे घबराना नहीं है। सबसे लास्ट वाला जो ऑप्शन है वहाँ आपको जाना है। वहाँ जाने के लिए आप इसे राइट स्वाइप कर सकते हैं इस तरह से। तो चलिए इसे राइट स्वाइप करते हुए सबसे लास्ट का ऑप्शन जो कि अदर का ऑप्शन होगा, आप यहाँ पे पहुँच जाएंगे। अब यहाँ पे आपको एक दो बातों पे ध्यान देना है, वो है आप देख सकते हैं यहाँ पे, आप यहाँ ध्यान से देखिए, यहाँ पे लिखा है मेन बोर्ड वर्सन, उसके ऊपर लिखा है की स्टेटस और सबसे लास्ट में है रीडिंग रीसेट कंप्लीट इंडिकेटर। पर आपको जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है यहाँ पे लिखा हुआ मेन बोर्ड वर्सन। आप यहाँ पे देखिए और अपने फ़ोन के मेन बोर्ड वर्सन में चेक करिए कि उसका वर्सन भी 1.1 है या इससे अलग है। यदि इससे अलग है तो आपका ये ट्रिक आपके फ़ोन में अप्लाई नहीं होगा, आपका फ़ोन unlock नहीं होगा। यदि आपका मेन बोर्ड वर्सन यही सेम है तब तो आप इसे बड़े आराम से unlock कर सकते हैं। यदि आपका इससे डिफरेंट है तो आप अब चूंकि इससे बहुत सारे आ, मतलब डिफरेंट डिफरेंट आते हैं, यदि मैं सबका अभी ट्रिक बताऊं तो वीडियो थोड़ी बहुत लंबी बन जाएगी। तो आपको एक काम करना है, यदि आपका जो भी है आपका मेन बोर्ड वर्सन उसे आप कमेंट में डालिए, मैं उसकी बिना देर किए उसका रिप्लाई दे दूंगा। यदि मैं नहीं दे पाया तो मेरी टीम आपको बिना कोई देरी के कुछ ही सेकंडों में आपको उसका रिप्लाई दे देगी। उस ट्रिक को आपको अपनाने से आपका मेन बोर्ड वर्सन यही सेम आ जाएगा, तो आप उसे unlock कर सकते हैं सेम जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ उसी ट्रिक के माध्यम से। फिलहाल तो हम ये मान के चलेंगे आपका मेन बोर्ड वर्सन यही सेम है। तो आगे क्या करना है, आपको आगे करना क्या है कि सबसे पहले आपको मेन बोर्ड वर्सन को तीन बार आपको क्लिक करना है। तो चलिए इसे क्लिक करते हैं, वन टू थ्री। अब इसे क्लिक करने से आपका अनलॉकिंग मोड एक्टिव हो गया है, वो अनलॉकिंग मोड आपका पास हो गया है। अब पास हुआ कि नहीं हुआ उसे भी चेक करेंगे। तो उसके लिए आपको क्लिक करना होगा रीडिंग रीसेट कंप्लीट इंडिकेटर, जो कि लास्ट वाला ऑप्शन है। तो चलिए इसे भी क्लिक करते हैं। मैंने इसे क्लिक किया और आपका देखिए यहाँ पे पास लिखा हुआ आ गया, मतलब आपका फ़ोन अभी अनलॉक होने के लिए रेडी है। अब आप में जो मेन अनलॉकिंग का जो है उसे भी हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो इसे बैक करेंगे और जाएंगे इसमें जो नंबर थ्री पे ऑप्शन है की स्टेटस, इसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो चलिए इसे भी क्लिक करते हैं। जैसे इसे क्लिक करेंगे आपका फ़ोन का जितना भी लॉक था वो सारा आपका पास हो गया है। अब आपके फ़ोन में कोई सा भी लॉक बचा नहीं है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं सारे लॉक हमारे टूट गए हैं, क्रैक हो गए हैं, लेकिन जो दो है लॉक, पहला वाइड वन एल वन की जो कि यहाँ पे हमें फेल लिखा हुआ दिख रहा है, और दूसरा है एच डी सी पी की नॉट सपोर्ट. और इसका मतलब होता है कि इस फ़ोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मौजूद नहीं है, इसलिए यहाँ पे ये आपको नॉट सपोर्ट दिखा रहा है। यदि इसमें होता तो ये भी यहाँ पे पास होता। तो फिलहाल आपका फ़ोन अनलॉक हो गया। अब इसे टेस्ट करेंगे। आप यहाँ लाइव देखिए, मैं आपके सामने इसे फ़ोन को अनलॉक कर रहा हूँ। मैं इसे एक बार पहले बैक करूँगा, दूसरी बार भी करूँगा, और जब तीसरी बार करूँगा तो हमारा फ़ोन कम्प्लीटली अनलॉक हो चुका है, जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों। तो यही ट्रिक बहुत ही आ, मतलब काम की ट्रिक है। आप देखते हैं यहाँ पे कि इसका डाटा का क्या हुआ, तो मेरा सारा डेटा अभी भी मतलब सिक्योर है, हमारा कोई भी एप्लीकेशन अनइंस्टॉल नहीं है। इसका मतलब ये ट्रिक काम कर रही है इस वीडियो, इस ट्रिक से आपके इस फ़ोन में। तो इसका मतलब ये ट्रिक आपकी भी फ़ोन में सक्सेसफुली अप्लाई होगी और आप भी अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। यदि कोई प्रॉब्लम आ रही है तो बिना देर किए कमेंट में बताइए, मैं उसका रिप्लाई आपको बिना देर किए दे दूंगा, तो आप भी उससे अनलॉक कर सकते हैं। तो इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि हम यहाँ पे नए नए ट्रिक को लेके आते रहते हैं जिससे आप फ़ोन के मास्टर बन सकते हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट नए वीडियो में एक नए ट्रिक के साथ। तो देखते रहिए रिव्यू Revealed.